Hello, myself Dr. Shashiboricha, आपका मेरे चैनल पर बहुत-बहुत स्वागत करती हूँ आज मैं आपको एक होमेोपेथिक मेडिसिन एक्स्प्लेइन करूँगी जिसका नाम है Grandelia Robusta मैं आपको बताऊंगी कि आप इस मेडिसिन को कौन-कौन सी कंडिशन में यूज़ कर सकते हो कौन-कौन सी क्लिनिकल प्रॉब्लम में आप इस मेडिसिन का यूज़ कर सकते हो इसके साथी साथ कौन से डोज में आपको एक मेडिसिन यूज़ करने चाहिए लेकिन उससे पहले आप प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीज़े और जो बैल आइकन है उसे प्रेस कर लीज़े ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे तो चलिए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले ग्रेंडेलिया एक प्लांट किंगनम की मेडिसिन है और इसका कॉमन नेम है रोजिन वुड इसका स्फेर ओफेक्शन में आपको बता देती हूँ कि आखिर बॉडी के कौन-कौन से ओर्गन में ये मेडिसिन बहुत ही अच्छे रिजल्ट देती है तो सबसे पहले ये रेस्पिरेटरी ओर्गन के लिए एक बहुत ही इफेक्टिव मेडिसिन है इसके अलावा ये मेडिसिन स्किन से रिलेटेट प्रॉबलम के लिए भी यूज की जा सकती है इसके अलावा gastric problem के लिए भी आप इस medicine का use कर सकते हो digestive track में इसके बहुत ही अच्छे result है specially spleen से related बीमारियों के लिए आप इस medicine का use कर सकते हो जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि grandelia medicine respiratory problems के लिए बहुत ही अच्छी medicine है अगर किसी person को asthma की बिमारी है तो आप वहाँ पे इस medicine का use कर सकते हो asthma में देखा जाता है कि लोगों को बहुत जादा suffocation feel होता है night के time में अगर किसी person को suffocation feel होता हो सास लेने में तकलीफ होती हो या फिर वो अचानक से उठ जाते हो और लेते हुए वो सास नहीं ले सकते तो ऐसी condition में आप इस medicine का use कर सकते हो इसके अलावा आप इस medicine का use bronchitis जैसी condition में भी कर सकते हो अगर excessive mucos formation होने लग जाए excessive mucos का secretion होने लग जाए respiratory tract में तो आप इस medicine का use कर सकते हो chronic cough में भी आप इस medicine का use कर सकते हो ऐसा देखा जाता है कि grandelia के patient का जो cough होता है वो बहुत ज़्यादा थीक होता है whitish color का होता है और काफि चिपचिपा होता है जिससे निकालने में बहुत ज़्यादा तकलीफ होती है grandelia के patient में wheezing sound देखा जाता है कोई भी problem हो जैसे कि asthma हो या फिर bronchitis हो या फिर अगर किसी person को chronic cough की problem हो तो उनके chest में आपको wheezing sound सुनाई दे जाएगा उन्हें respiration में काफी ज़्यादा problem होती है suffocation feel होने लग जाता है और specially ये सारी चीज़ा उन्हें night में ही feel होती है grandelia medicine को आप sleep apnea जैसी condition में भी use कर सकते हो जैसे कि मैंने आपको पहले ही बताया कि night में person को respiration से related problem होती है तब आप इस medicine का use कर सकते हो sleep apnea में ऐसा देखा जाता है कि लोगों को respiration में problem होती है अचानक से सांसे रुख जाती है और घुटन जैसा feel होता है तो ऐसी condition में आप इस medicine का use कर सकते हो grandelia उन लोगों के लिए बहुती अच्छी medicine है जिनको सोते time suffocation feel होता हो अचानक से वो उठ जाते हो और उन्हें सांस लेने के लिए sitting position में आना पड़ता हो अगर कोई person लेटा हुआ है तो उन्हें सांस लेने में काफी जादा दिक्कत होती है अगर ये सारे symptoms है तो आप इस medicine का use कर सकते हो grandelia medicine का use आप gastric problem में भी कर सकते हो अगर किसी person को बहुत जादा fullness feel होता हो gastric problem रहती हो gastritis रहता हो या फिर उन्हें बहुती जादा पेट में दुखता हो तो आप ऐसी condition में इस medicine का use कर सकते है अगर किसी भी person को spleen से related कोई बीमारी है या फिर किसी बीमारी के वज़े से spleenic complication हो गया हो तो ऐसी condition में आप इस medicine का use कर सकते है ऐसा देखा जाता है कि अगर spleen में swelling हो जाए, inflammation हो जाए तो ऐसी condition के लिए ये medicine बहुत ही जादा effective है अगर किसी person को spleenic problem है उन्हें spleen में infection या फिर inflammation हुआ है तो ऐसे लोगों में left hypochondrium में pain होने लग जाता है और कई बार ये pain migrate होके thighs में भी चला जाता है इसके अलावा hip joint में भी लोगों को pain होने लग जाता है grandelium medicine का use आप chronic malaria जैसी condition में भी use कर सकते है अगर किसी person को malaria बहुत जादा severe हो चुका है spleen में swelling हो चुकी है बहुत जादा infection फैल चुका है तो ऐसी condition में आप इस medicine का use कर सकते है grandelium medicine को आप skin related बीमारियों के लिए यूज़ कर सकते है अगर किसी person को rash की problem है उन्हें बार-बार itching feel होती हो burning sensation आते हो rash में तो ऐसी condition में आप इस medicine का use कर सकते है grandelium medicine का use आप harpes जैसी condition में भी कर सकते है अगर किसी person को blister formation हो जाए उसमें itching होने लग जाए बर्निंग होने लग जाए तो ऐसी condition में आप इस medicine का use कर सकते है harpes किसी भी part में हो तो आप वहाँ इस medicine का use कर सकते है इसके अलावा ulcer जैसी बीमारियों में भी आप इस medicine का use कर सकते है अगर किसी person को skin में swelling हो जाए ulcer के असपास bluish discoloration हो जाए तो ऐसी condition में आप इस medicine का use कर सकते है grandalia medicine को आप mother tincture form में use कर सकते है अगर आप इस medicine को mother tincture form में orally use करते है तो आपको 10-15 drop half cup पानी में डाल के इसे 3 बार लेना होगा और आप इस medicine को local application के तोर पे भी use कर सकते है जैसे कि अगर किसी person को skin से related बीमारी है जैसे कि rash हो गया या फिर उन्हें harpes है या फिर कोई ulcer हुआ है तो आप वहाँ पे इस medicine को locally apply कर सकते है So friends ये था grandalia robusta मैंने आपको बता दिया कि आप इस medicine को कौन-कौन सी condition में use कर सकते हो कौन से dose में आप इस medicine को use कर सकते हो तो अगर आप मुझसे consult करना चाते है किसी condition के लिए तो आप मुझे मेरे whatsapp number पे message कर सकते है मैं आपको reply करूंगी तो अगर आपको मेरा वीडियो useful और informative लगा हो तो आप please इसको like कर दीजे और साथे साथ आप मेरे चैनल को subscribe कर लीजे और जो bell icon है उसे press कर लीजे ताकि आपको मेरे आने वाली वीडियो का notification मिलता रहे तो आज के लिए बस इतना ही thank you